जय हिंद everyone, welcome to study with AK. मेरा नाम है Aditya और आज की क्लास के अंदर मैं आप लोगों को एक नया चैप्टर पढ़ाने जा रहा हूं, जो कि है बेसिकली आपका origin of continent and ocean basin. और जितने भी हमारे नए व्यूवर्स इस वीडियो लेक्चर को देख रहे हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि हमारी एक पूरी कंप्लीट सीरीज चल रही है, जिसके अंदर मैं आप लोगों को Physical Geography की बुक जो कि Savindra Singh सर द्वारा लिखी गई है उसको चैप्टर वाइज पढ़ाऊंगा और इस तरह से पढ़ाने का प्रयास करूंगा कि जब आप किताब पढ़ने जाएं तो आपको किताब आसानी से समझ में आ जाए। और रही बात कि अभी तक हम सब कितना चैप्टर कवर कर चुके हैं, तो मैं आपको बता दूं चैप्टर टू, चैप्टर थ्री और चैप्टर फोर इस बुक का मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं। आज की क्लास के अंदर हम चैप्टर फाइव पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्लास को बिना किसी और देरी के। इस चैप्टर के अंदर हम सब आपका टोटल चार हाइपोथेसिस पढ़ने वाले हैं। पहली हाइपोथेसिस आपकी रहेगी Tetrahedral Hypothesis, सेकंड आपकी रहेगी continental drift theory of Taylor, third hypothesis आपकी रहेगी continental drift theory of Wegener और फोर्थ हाइपोथेसिस आपकी रहेगी प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, जो कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरी होने वाली है हमारे इस चैप्टर की। ठीक, और इसके अलावा हमारे दो टॉपिक और भी रहेंगे। शुरुआत में हम Introduction देखेंगे इस चैप्टर का। इसके अंदर बेसिकली हम ये देखेंगे कि हमारे जो कंटिनेंट और ओशियन है उसकी जो डिस्ट्रीब्यूशनल अरेंजमेंट है, उसका जो डिस्ट्रीब्यूशनल पैटर्न है वो किस तरह से है। और लास्ट में एक और टॉपिक आपका बुक के अंदर दे रखा है जो कि है plate tectonic and continental displacement के बारे में। ठीक, तो आइए पहले हम देखते हैं अपना Introduction के बारे में। तो देखिए, हमारे जो कंटिनेंट और ओशियन है उन्हें relief features of first order consider किया जाता है। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि रिलीफ फीचर्स क्या होते हैं। तो देखिए, रिलीफ फीचर्स बेसिकली हमारे ऐसे कैरेक्टरिस्टिक होते हैं जो कि हमारे लैंडस्केप से रिलेटेड होते हैं। लैंडस्केप का देखिए geography में अलग अलग डिफिनीशन दे रखा है, इसमें भी आप कई अलग अलग चीज़ें पाएंगे। बस नॉर्मली आप यहाँ पे ये मान के चलिए कि लैंडस्केप मतलब कि अगर किसी आप पॉइंट पे लैंड पे खड़े होते हैं और चारों तरफ आप नज़र अपना दौड़ाते हैं तो जितनी चीज़ें हमारी जो अर्थ की भाग होंगी वो सब आपकी लैंडस्केप के अंदर आ जाती हैं। जैसे कि आपके माउंटेन्स हो गए, रिवर हो गए, लेक हो गए। ठीक, तो इसी में रिलीफ फीचर्स ऑफ ऑर्डर जो होता है आपका वो तीन तरह के ऑर्डर्स होते हैं। फर्स्ट ऑर्डर में हमारे कंटिनेंट और ओशियन आते हैं, सेकंड ऑर्डर में हमारे माउंटेन, प्लेटियो और लेक्स आ जाती हैं, और थर्ड ऑर्डर में हमारी लैंडफॉर्म्स आ जाती हैं जो कि हमारे वाटर, सी और ग्राउंड वाटर, विंड जैसी चीज़ों से बने हुए हैं। आज की क्लास के अंदर हम सिर्फ फर्स्ट ऑर्डर की ही बात करेंगे। ठीक, देखिए हमारे अर्थ सरफेस पे टोटल आपकी सात कंटिनेंट और पाँच ओशियन पाई जाती हैं, जिसमें से लगभग 70.8% टोटल सरफेस एरिया जो हमारे अर्थ का है वो हमारा ओशियन से कवर है और बाकी बचा हुआ 29.2% हमारा कंटिनेंट से घिरा हुआ है, या कह सकते हैं है अवेलेबल है सर।
तो देखिए, जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते होंगे, पहला कंटिनेंट हमारा नॉर्थ अमेरिका होता है, फिर साउथ अमेरिका, फिर आता है आपका अफ्रीका, फिर यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया और आपका अंटार्कटिका। ठीक उसी तरह हमारे ओशियन भी आते हैं, पहला पैसिफिक ओशियन हो जाता है, दूसरा अटलांटिक ओशियन, थर्ड आपका इंडियन ओशियन हो जाता है और फोर्थ आपका आर्कटिक ओशियन और फिफ्थ आपका साउथर्न ओशियन हो जाता है। ठीक, अब हम बात करें हमारे Distributional Pattern की, कंटिनेंट एंड ओशियन की, तो देखिए आप जैसा कि जानते होंगे हमारा जो अर्थ है वो कुछ हद तक आपकी स्पीयर के शेप में होती है। ठीक, और अगर हम सिर्फ आधी अर्थ की बात करें, यानी सिर्फ आधी स्पीयर की बात करें, तो उसे हम बोलते हैं हेमिस्फीयर। और आप लोग जानते होंगे कि हमारी जो लाइन, सेंटर लाइन जो हमारी अर्थ को डिवाइड करती है, उसे बेसिकली हम क्या बोलते हैं, आपका इक्वेटर बोलते हैं। ठीक, तो इक्वेटर के जो ऊपरी पार्ट होता है उसे हम नॉर्थ हेमिस्फीयर बोलते हैं और इसका जो नीचे का पार्ट होता है उसे हम साउथर्न हेमिस्फीयर बोलते हैं। तो अगर आप इस इमेज में देखने का प्रयास करें तो आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि जो आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है उसमें जो लैंड की अवेलेबिलिटी है, कह सकते हैं मात्रा है, वो ज़्यादा है और साउथर्न हेमिस्फीयर में वाटर की जो अवेलेबिलिटी है वो ज़्यादा है। इसीलिए नॉर्थ हेमिस्फीयर को लैंड हेमिस्फीयर भी कहा जाता है और साउथ हेमिस्फीयर को वाटर हेमिस्फीयर भी कहा जाता है। ठीक, तो वही सब चीज़ें यहाँ पे आपकी दे रखी हैं कि the distribution of different continent and ocean in the both hemisphere is not uniform. ठीक, there is dominance of land area in the northern hemisphere while water bodies dominate in the southern hemisphere. More than 75% of total land area of the globe is situated in the northern hemisphere. आप इस इमेज को देख के ही समझ गए होंगे। ठीक, और इसीलिए हमारे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर को लैंड हेमिस्फीयर भी कहा जाता है, while the southern hemisphere is known as water hemisphere. ठीक, अब एक चीज़ है कि देखिए आप लोगों ने मैप तो पहले भी देखा होगा, मैप देखा तो ज़रूर होगा और डेली देखते भी होंगे, पर मैं बात करूँ लोथियन ग्रीन की, वो उनकी माइंड की आप सोचिए, आप लोगों ने मैप देखा होगा पर उन्होंने कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें इस मैप में नोटिस की कि देखिए आपने कंटिनेंट नॉर्मल देखते होंगे, पर क्या आप इसमें से एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं कि देखिए ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका का जो कंटिनेंट है उसको छोड़ा के अगर हम बात करें बाकी कंटिनेंट की, तो आप पाएंगे कि ये कुछ हद तक हमारी ट्रायंगल की शेप जनरेट करती हैं। एकदम परफेक्ट ट्रायंगल तो नहीं बनाती, पर रफली ट्रायंगल का शेप आपका दिखती हैं। जैसे कि अगर नॉर्थ अमेरिका की हम बात करें तो इसमें आप देख सकते हैं इसकी जो बेस होगी आपकी, एक मिनट, हम्म, हाँ, इसकी बेस आप देख सकते हैं, ये कुछ हद तक आपका ट्रायंगल बेसिकली बनाता है। ऑल राइट, ठीक उसी तरह अगर हम बात करें साउथ अमेरिका, साउथ अमेरिका की आप देख सकते हैं ये भी हमारा कुछ हद तक क्या बोलते हैं ट्रायंगल शेप बनाता है। और अफ्रीका भी उसी तरह हमारा ट्रायंगल, और यूरोप और एशिया को जब एक साथ मिला के बात करते हैं तो उसको बेसिकली यूरेशिया कहा जाता है। तो यूरेशिया को भी हम देखें तो वो भी हमारा कुछ हद तक आपका ट्रायंगल का शेप बनाता है। एकदम परफेक्ट ट्रायंगल तो नहीं, पर रफली आपका ट्रायंगल का शेप बनाता है, जिसकी जो बेस होती है हमारी वो साउथ की तरफ, माफ करें नॉर्थन की तरफ आती हैं, और इसकी जो एपिसेज होते हैं वो आपकी साउथ की तरफ आती हैं। ठीक इसी तरह ओशियन भी ट्रायंगल फॉर्म करते हैं, ट्रायंगल के शेप में आते हैं, पर इनकी जो क्या बोलते हैं बेस होती हैं वो आपकी साउथ की तरफ आती हैं, और इनकी जो क्या बोलते हैं एपिसेज होती हैं वो आपकी नॉर्थ की तरफ आती हैं, बेसिकली नॉर्थ पोल की तरफ आती हैं। जैसा कि आप इसमें अटलांटिक ओशियन को नोटिस कर सकते होंगे कि आपका कुछ हद तक आपका ट्रायंगल का शेप बनाती है। ठीक उसी तरह अगर हम इंडियन इंडियन ओशियन की बात करें तो ये भी कुछ हद तक आपकी ट्रायंगल की शेप बनाती है। इसमें इंडियन ओशियन की बेसिकली दो एपिसेज हो जाती हैं, एक तो आपकी जो बे ऑफ बंगाल की तरफ जाती है, माफ करें, हाँ, बे ऑफ बंगाल की तरफ जाती है, और एक जो आपका अरेबियन सी की तरफ जाती है। ठीक इसी तरह हमारी पैसिफिक ओशियन बनाती है। देखिए अगर तो जानते हैं आप बेसिकली स्पीयर के शेप में है, तो ये हिस्सा बेसिकली आपका पीछे की तरफ आता है, जुड़ा हुआ हिस्सा होता है। ऑलराइट, तो अगर इसको हम देखेंगे तो ये कुछ हद तक हमारी इस तरह से, आ, कैसे आपको समझाऊँ इसको, ये भी पैसिफिक ओशियन को भी ध्यान देंगे तो ये भी कुछ हद तक हमारी क्या बोलते हैं आपकी ट्रायंगल का शेप जनरेट करती हैं। ठीक वही यहाँ पे दे रखा है कि continent and ocean are arranged in roughly triangular shape. Most of the continent have their bases in the north while their apices are pointed towards south. Australia and Antarctica are exception to this rule. Contrary to the continent, in the bases of ocean are in south while their apices are in the north. ठीक, अब हम आगे बढ़ें तो देखिए आपने नॉर्थ पोल और साउथ पोल का नाम सुना होगा और मैप में देखा भी होगा। तो देखिए जो हमारी नॉर्थ पोल का आप नोटिस करेंगे तो आप एक चीज़ पाएंगे, ये देखिए जो आ, कि हमारी जो नॉर्थ पोल है वो बेसिकली हमारी ओशियन से सराउंडेड होती है। जो वाइट एरिया दिख रहा है ये बेसिकली ओशियन है, इसे आप लैंड ना समझ लीजिएगा। तो आप इसमें देख सकते हैं कि आपका जो नॉर्थ पोल है वो बेसिकली आपका आर्कटिक ओशियन से सराउंडेड है, और वहीं अगर हम साउथ पोल की बात करें तो ये साउथ पोल हमारा पूरा लैंड से सराउंडेड है, जो कि बेसिकली अंटार्कटिका कंटिनेंट के ऊपर आता है। ठीक वही यहाँ पे दे रखा है कि the north pole is surrounded by oceanic water while south pole is surrounded by land area. I hope यहाँ तक की चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब हम आगे बढ़ें तो There is an antipodal arrangement of the continent and ocean. Alright, देखिए एंटीपोडल का मतलब अभी मैं बताता हूँ। The antipode is a point on the earth जो कि डायरेक्टली अपोजिट होता है वेयर वी आर पोजीशनड। यानी कि अगर आप मान लीजिए ये हमारा कोई अर्थ है या बोल सकते हैं स्पीयर का शेप है, थ्री डी तो नहीं दिख रहा है, तो एंटीपोड ऐसा पॉइंट होता है कि अगर कोई एक पॉइंट आपके इस साइड आता है तो उसका जो दूसरा पॉइंट आएगा एकदम उसके अपोजिट साइड, यानी उसके पीछे के साइड जो वाला पॉइंट आएगा उस साइड आएगा। ऑलराइट, वही यहाँ पे दे रखा है कि एंटीपोड ऐसे पॉइंट होते हैं। और अगर अर्थ को नोटिस करें तो हम पाएंगे कि लगभग हमारा 95% के केस में हमारा जो लैंड एरिया है वो डायमेट्रिकली अपोजिट सिचुएटेड है वाटर बॉडीज़ की, यानी उनके अंदर एक एंटीपोडल अरेंजमेंट है कि जब आप कभी ग्लोब अगर आप पाएँ तो उस नोटिस करिएगा, या आप कहीं से नेट से थ्री डी ग्लोब डाउनलोड करके देख सकते हैं, या आप ऐप क्या बोलते हैं आपका प्ले स्टोर पे भी आपको मिल जाएंगी कई ऐप जो थ्री डी ग्लोब बना के दिखाती हैं। तो उसमें हम नोटिस करेंगे कि हमारी जो लैंड है लगभग पंचानवे परसेंट केस में उसके जो अपोजिट साइड की जो एरिया होगी वो लगभग आपका वाटर में पाई जाती है। ठीक, I hope आपको एंटीपोडल अरेंजमेंट के भी समझ में आया होगा। और हमारी जो ग्रेट पैसिफिक ओशियन है वो लगभग हमारी अर्थ का एक तिहाई यानी वन थर्ड हिस्सा या सरफेस एरिया कहते हैं, कह सकते हैं, कवर करता है। ऑलराइट, अब हम बात करें कि देखिए आगे बढ़ें तो जितने भी हमारी थ्योरी हैं, आ, क्या बोलते हैं इसके कंटिनेंट और ओशियन के ओरिजिन के रिगार्डिंग, ये सब लगभग कुछ हद तक इसी Distributional Pattern के कैरेक्टरिस्टिक के आधार पे बनी हुई हैं। और इन्हीं सब माइंड फैक्ट को माइंड में रखते हुए लोथियन ग्रीन ने अपनी Tetrahedral Hypothesis भी पोस्टुलेट की थी। इसके अलावा भी कई लोगों ने अटेम्प्ट किया इस प्रॉब्लम को समझाने का, एक्सप्लेन करने का कंटिनेंट और ओशियन के ओरिजिन की, पर वो सब बाद में जाके फेड अवे हो गई। Tetrahedral Hypothesis भी लोथियन ग्रीन की फेड अवे हो गई जब बाद में जब आपकी प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी आई बेसिकली। इसलिए मैं आपको कह रहा था इस पूरे चैप्टर में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरी हमारी होने वाली है प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी। हम अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि डायरेक्टली हम प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी क्यों नहीं पढ़ लेते। देखिए Tetrahedral Hypothesis हालांकि बाद में रिजेक्ट कर दी गई थी, पर कुछ ऐसी फैक्ट चीज़ें हैं जो हमारे Tetrahedral Hypothesis जो है क्लियर करती है। वही सब चीज़ें आज हम देखते हैं। अब आगे अगर बात करें Tetrahedral Hypothesis की तो, तो देखिए कुछ साइंटिस्ट लोगों ने इस कंटिनेंट और ओशियन के प्रॉब्लम को, ओरिजिन के प्रॉब्लम को फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ ज्योमेट्री के आधार पर सॉल्व करने का प्रयास किया। उसी में से सबसे पहला प्रथम प्रयास या फर्स्ट अटेम्प्ट जो था वो था एली डे बेमाउंट के द्वारा, जिन्होंने अपनी पेंटागोनल डेको क्या बोलते हैं डोडेकाहेड्रल हाइपोथेसिस दी थी।
और इसकी हम बात की इसलिए कर रहे हैं फंडामेंटल प्रिंसिपल ज्योमेट्री की, क्योंकि हमारी जो Tetrahedral Hypothesis है ये भी इसी के इसी आ, क्या बोलते हैं, इसी के आधार पे बेस्ड है। ऑलराइट, तब हम आगे बढ़े Tetrahedral Hypothesis की, तो ये बेसिकली लोथियन ग्रीन द्वारा 1875 में इनिशिएट किया, कह सकते हैं पोस्टुलेट किया गया था। जब ये थियरी निकली थी तब ये पूरी दुनिया में चर्चित हुई थी, पर बाद में जैसा कि आप जान रहे हैं प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी आने के बाद इसे सारी इसी हाइपोथेसिस क्या सारी हाइपोथेसिस को लगभग रिजेक्ट कर दिया गया। इनकी जो हाइपोथेसिस है ये बेसिकली टेट्राहेड्रन की कैरेक्टरिस्टिक पे बेस्ड है। अब आपके मन में सवाल और टेट्राहेड्रन क्या होता है, तो देखिए टेट्राहेड्रन बेसिकली ऐसी थ्री डायमेंशनल शेप होती है जिसके फोर फेस, सिक्स एज और फोर वर्टिसेज होते हैं, और ये जितने फेस होते हैं इसके बेसिकली इक्विलेटरल ट्रायंगल को रिप्रेजेंट करते हैं। आप इस इमेज में देख सकते होंगे बेसिकली हमारा टेट्राहेड्रन इस तरह का दिखता है, जिसमें आपका एक, दो, तीन और एक पीछे की तरफ फेस आता है, वो चार फेस होते हैं और इसके छः एज होते हैं जो कि आप इसमें देख सकते होंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। इसी तरह इसके चार वर्टिसेज होते हैं, एक, दो, तीन और चार। ठीक, तो लोथियन ग्रीन ने पोस्टुलेट की अपनी हाइपोथेसिस बेसिकली जैसा मैं बता चुका हूँ, जो कि Distributional Pattern और अपलैंड और वाटर का जो कैरेक्टरिस्टिक था उसी को ध्यान में रखते हुए ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो इनकी जो हाइपोथेसिस ये बेसिकली दो बेसिक प्रिंसिपल ऑफ ज्योमेट्री के बेस पे आधार थी कि स्फीयर एक ऐसा बॉडी होता है जिसका जो which contains the largest volume with respect to its surface area, यानी स्फीयर एक ऐसा बॉडी होता है जो अपनी सरफेस एरिया के हिसाब से सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट वॉल्यूम उसके अंदर होता है। और टेट्राहेड्रन ऐसा बॉडी होता है जो सरफेस एरिया के हिसाब से उसकी जो वॉल्यूम होती है सबसे कम होती है। ठीक, ये आपका क्वेश्चन पूछ सकता है कि ऐसा कौन सा शेप होता है जिसकी सरफेस एरिया के हिसाब से उसकी वॉल्यूम सबसे कम होती है। ठीक, ऐसे कई क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं आपको बाद में डिस्कस करेंगे। बेसिकली लोथियन ग्रीन ने एक एक्सपेरिमेंट किए, एक एक्सपेरिमेंट का कई एक्सपेरिमेंट किए और उसका रिजल्ट उन्होंने बताया कि अगर कोई स्पीयर हम लें और उसको चारों तरफ से एक यूनिफॉर्म प्रेशर लगाएं, चारों तरफ से, सिर्फ एक तरफ से नहीं, तो उसका रिजल्ट जो होगा बेसिकली वो आपका टेट्राहेड्रन के शेप में कन्वर्ट हो जाएगा, ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। और यही प्रिंसिपल उन्होंने हमारी अर्थ के ऊपर अप्लाई की। उनके हिसाब से जब हम अर्थ हमारा ओरिजिनेट हुआ था वो बेसिकली हमारा स्पीयर के फॉर्म में था। तो शुरुआत में हमारा जो अर्थ था बेसिकली आप जानते हो ये सब, ये जब आगे बात बताएंगे कहानी में आपको ऑलरेडी ओरिजिन ऑफ अर्थ के अंदर बता चुका हूँ, तो मैं इसको एक्सप्लेन करने नहीं जाऊँगा, सिंपली आपको यहाँ से थोड़ी सी बता देता हूँ कि देखिए शुरुआत में हमारी जो अर्थ थी वो बेसिकली बहुत ही गर्म थी, पर बाद में वो धीरे धीरे ठंडी पड़ने लगी। ठंडी क्यों पड़ी? Due to loss of heat. और ये लॉस ऑफ हीट बेसिकली क्यों होता है ये आप मुझे comment में करके बताइए, क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ अपने ओरिजिन ऑफ अर्थ के अंदर।
ठीक, तो पहले जब आपका जब ठंडी हमारी अर्थ पड़ने लगी तो हुआ क्या, सबसे पहले उसका आउटर पार्ट जो था हमारी अर्थ का वो ठंडा पड़ने लगा और वो ठंडा पड़ के क्या हुआ, वहीं पे जम गया और उससे हमारी बेसिकली क्रस्ट की क्या बोलते हैं, क्रस्ट का फॉर्मेशन हुआ। पर जो इनर पार्ट था वो अभी भी हमारा बेसिकली ठंडा पड़ रहा था। तो उसका रिजल्ट क्या हुआ, देखिए जब भी कोई चीज़ ठंडी पड़ती है तो आप जानते होंगे कि क्या होती है, वो सिकुड़ने लगती है, यानी कॉन्ट्राडिक्ट कर, उसमें कॉन्ट्रैक्शन होने लगता है। तो यही हमारे अर्थ के बाद में हुआ, अर्थ के साथ में हुआ कि आउटर आउटर पार्ट जो था वो आपका ऑलरेडी ठंडा पड़ के जम चुका था, पर इनर पार्ट जो था अभी भी ठंडा पड़ रहा था और अभी प्रेजेंट टाइम में भी ठंडा पड़ रहा है, ऐसा लोथियन ग्रीन का कहना था। ठीक, तो हुआ क्या, ठंडे पड़ने की वजह से इनर पार्ट जो था आपका वो कॉन्ट्रैक्शन होने लगा उसके अंदर, यानी वो सिकुड़ने लगा। और सिंस ऑलरेडी, और मैं बता चुका हूँ कि जो क्रस्ट था वो अभी वो पहले से कूल हो चुका था और जम चुका था, यानी सॉलिडिफाइड हो चुका था, इसलिए आउटर पार्ट में कोई अब कंट्रैक्शन नहीं हो सकता था। इसका रिजल्ट क्या हुआ, इस आउटर पार्ट और इनर पार्ट में बेसिकली आपका एक गैप जनरेट हो गया और इस गैप का रिजल्ट हुआ कि आपका अपर पार्ट जो था वो कोलैप्स कर गया हमारे इनर पार्ट के ऊपर। और इसी के बाद हमारा जो अर्थ था वो बेसिकली टेट्राहेड्रन के शेप में बनने लगा। लोथियन ग्रीन का ये भी कहना है कि जो अर्थ है हमारा अभी तक पूरी तरह से टेट्राहेड्रन के शेप में ट्रांसफॉर्म नहीं हुआ है, rather as it is being cool, जैसे मैंने बताया अभी भी ठंडी पड़ रही है, ऐसा लोथियन ग्रीन का कहना था। It is proceeding toward attaining the true shape of tetrahedron. ठीक, उनका बाद में ये भी कहना था कि जो अर्थ है वो बेसिकली हमारा पूरी तरह से टेट्राहेड्रन के शेप में नहीं आ सकता, because of structure variation. आप जानते होंगे कि अर्थ के ऊपर बाद में बहुत सी चेंजेज आई और नेचुरल चेंजेज आई या कह सकते हो मैकेनिकल चेंजेज आई, फिजिकल चेंजेज आई, इस वजह से जो ट्रू शेप था टेट्राहेड्रन से उसका कुछ डेविएशन इसमें हो सकता है। ठीक, now when we move next, तो अकॉर्डिंग टू लोथियन ग्रीन हमारी जो ओशियन थी वो बेसिकली टेट्राहेड्रन के फेसेस पे बनी हुई थी और जो कंटिनेंट थे वो बेसिकली उसके क्वाइन पे, यानी कह सकते हैं उसके एज या कह सकते हैं उसके वर्टेक्स पे बनी है। In case of the earth जो क्वाइन है बेसिकली उसके जो वर्टेक्स हैं वो इतने शार्पन नहीं है, rather they are flat and convex. देखिए हमारी अर्थ जानते हैं बहुत ही बड़ी है, तो अगर हम टेट्राहेड्रन की भी अगर बात करें, अर्थ अगर मान लीजिए चेंज हो जाए टेट्राहेड्रन के शेप में, तो उसकी जो वर्टिक्स है कह सकते हैं उसके जो कॉर्नर होंगे वो इतने चौड़े तो होंगे नहीं कि एकदम शार्प होंगे, वो फ्लैट ज़रूर होंगे, नॉर्मल सी बात है। तो लेथियन ग्रीन का ये कहना था, उन्होंने बेसिकली हमारे अर्थ के अंदर भी यही टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट देखा जो कि बेसिकली Distributional Of Continents और एशियन के ऊपर था। इन सच ठीक, तो उनका ये कहना था कि हमारी जो अर्थ है बेसिकली वो एक टेट्राहेड्रन है जिसके फोर फ्लैट फेस एक स्टैंडिंग पॉइंट पे जुड़े हुए हैं। तो आइए देखते हैं उनका बेसिकली क्या मानना था। तो उन्होंने Distributional Pattern के आधार पे ये बताया कि हमारी जो आर्कटिक, आ, क्या बोलते हैं, आर्कटिक ओशियन होती है वो इसके अपर पार्ट, अपर फेस पे आती है और बाकी के तीनों फेस पे इंडियन ओशियन, अटलांटिक ओशियन और इसका नीचे वाला जो पार्ट है उस पर आपकी पैसिफिक ओशियन आती है। ठीक, इसमें साउथर्न ओशियन का नाम इसलिए नहीं दे रखा है क्योंकि जब ये थ्योरी आपकी बनी हुई थी उस समय हमारी southern Asian, southern ocean discover नहीं हुई थी। साउथर्न ओशियन तो आपकी बहुत बाद में जाके डिस्कवर हुई थी। ठीक, और इसी हिसाब से उनका ये कहना था कि इसके एजेस देखिए, उन्होंने ये बताया कि टेट्राहेड्रन जब हमारी अर्थ जो होगी टेट्राहेड्रन शेप में अगर बन जाती है तो उस हिसाब से उन्होंने बताया कि हमारी कंटिनेंट और सी की पोजीशन क्या होगी। तो उन्होंने बताया हमारी जो आर्कटिक ओशियन होगी वो इसके इस वाले हिस्से पे आएगी, इंडियन ओशियन उसके इस हिस्से पे, अटलांटिक इसके इस हिस्से पे और आपकी पैसिफिक ओशियन है वो आपके पीछे वाले हिस्से पे जाएगी। और ठीक इसी हिसाब से इसके एज पे हमारी कंटिनेंट फॉर्म होगी और कंटिनेंट के एज की एज पे नहीं, इसके जो एज के ले की पूरी एज की बात कर रहा हूँ। देखिए एक मिनट में दिखा दूँ, इस पूरे एरिया को हम एज बोलते हैं, इसको वर्टेक्स बोलते हैं या कह सकते हैं इसको कॉइन्स बोलते हैं। ऑलराइट, तो हम कहाँ थे, हाँ, तो इसके similarly three vertical edges represent North and South America, यानी कि ये एरिया जो था आपका ये हमारे नॉर्थ और साउथ अमेरिका को रिप्रेजेंट करेगा। ये आपका एरिया यूरोप को रिप्रेजेंट करता है, ये वाला एरिया हमारा एशिया और अफ्रीका को रिप्रेजेंट करता, ये हमारा अंटार्कटिका को रिप्रेजेंट करता। ऑलराइट, और ठीक, तो इसको मैं एक तरह से आपको अर्थ के ऊपर जब हम इस इमेज को बनाते हैं तो देखिए इस तरह से उनका बेसिकली कहना था। ये बेसिकली रफली मैंने खुद से बनाया हुआ है ये, ठीक। तो अगर हम इस अर्थ के ऊपर टेट्राहेड्रन शेप बनाते हैं तो आप नोटिस करेंगे कि हमारी जो नॉर्थ और साउथ अमेरिका होगी वो आपकी इस वाले साइड पे आएगी, यानी इससे एज पे आती है, और आपकी आर्कटिक ओशियन जो होगी बेसिकली इस फ्लैट फेस पे आ जाएगी। इंडियन ओशियन आपकी इधर आती है, अटलांटिक ओशियन आपकी इधर पड़ेगी, और अंटार्कटिका जो होगा आपका इस एरिया यानी इस एज पे कह सकते हैं इस वर्टेक्स पे आपकी पड़ेगी। और जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि एशिया, ये हालांकि इधर आना चाहिए था, एशिया और ऑस्ट्रेलिया आपकी इस वाले एरिया पे आएगी, ठीक, और यूरोप और अफ्रीका आपकी इधर आ जाती है, ठीक। I think आपको ये कुछ हद तक समझ में आ गए होंगे इसके Distributional Pattern के आधार पर। तो इससे जो हमारी जैसे मैंने बताया था उन्होंने Distributional Pattern के मान के ही कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स के आधार पर ही बनाया था, तो इससे कुछ हद तक चीज़ें हमारी कंफर्म होती हैं कि देखिए जैसे कि मैंने बताया हमारी जो कंटिनेंट होंगी बेसिकली वो आपकी एज पे आती हैं, इस कॉर्नर पे आती हैं और जो फ्लैट फेस होते हैं उसके उस पर हमारी ओशियन आती है। तो इस हिसाब से हमारी जो Distributional Pattern है वो भी कुछ हद तक हमारी क्लियर होती है। जैसा मैंने बताया था आपको पहले कि हमारी जो साउथ, माफ़ करिए, नॉर्थन जो हेमिस्फीयर होता है उसमें क्या होती है, लैंड की मात्रा ज़्यादा होती है। तो अगर हम इसकी बात करें टेट्राहेड्रल की, तो आप देखेंगे कि नॉर्थ हेमिस्फीयर की तरफ आपकी एक, दो और तीन क्या होती हैं आपकी कंटिनेंट आती हैं, कह सकते हैं इसके जो एज आते हैं। तो इस हिसाब से ये क्लियर होता है। और इस साइड क्योंकि हमारे सिर्फ एक ही कंटिनेंट आती है, यानी एक ही इसका एज आ रहा है, तो इस हिसाब से हमारी जो साउथर्न हेमिस्फीयर होगी उधर वाटर आता है। ये भी आपका यहाँ से क्लियर होता है, ठीक। और three quoins out of four quoins are located in the northern hemisphere, only the four quoin is located in the southern hemisphere, वही यहाँ पे दे रखा है। These three quoins present the oldest rigid masses around which the present continent have grown. यानी कि जो तीन कॉइन्स आपकी ये वाली, ये वाली और ये वाली, ये हमारी देखो जैसा कि अब अभी आप आगे पढ़ोगे तो आप ये पाओगे कि हमारी जो पहले कंटिनेंट बने थे वो सारे लैंड पहले एक साथ जुड़े हुए थे, ठीक। तो वही यहाँ दे रखा है कि ये सबसे ओल्ड रिजिड मासेज प्रेजेंट करती हैं, इस जिसमें से आपकी लॉरेंसी जो इन्हें बेसिकली सील्ड कहा जाता है। इस वाले एरिया को बेसिकली आपका लॉरेंसिया कहा जाता है, लॉरेंसिया सील्ड कहा जाता है। इस वाले एरिया को आपको बैलेटिक सील्ड कहा जाता है, ठीक। यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा भी है, इधर से, हाँ, उस वाले एरिया को बेसिकली लॉरेंसिया सील्ड या कैनेडियन सील्ड कहा जाता है, सील्ड कहा जाता है। इसमें इसमें आप देख भी सकते होगे। इस वाले में कनाडा यहाँ पे पड़ता है, इसलिए कैनेडियन सी से कहा जाता है, कैनेडियन सील्ड कहा जाता है। ये आपका बैलेटिक सील्ड हो जाता है और ये आपका साइबेरियन सील्ड और ये वाली एरिया आपकी अंटार्कटिका सी हो जा सील्ड हो जाती है। तो इन्हीं सब सील्ड को मिला के हमारी जो प्रेजेंट कंटिनेंट, सारी प्रेजेंट कंटिनेंट जो बनी हुई है, इन्हीं सब चारों सील्ड को मिला के बनी हुई है, ठीक। ये सब चीज़ें अभी आगे आप जब पढ़ोगे और हाइपोथेसिस तो क्लियर होती जाएंगी। दो द अब हम बात करते हैं बेसिकली Evaluation के बारे में। दो जो हमारी Tetrahedral Hypothesis है वो कई प्रॉब्लम पे हमारे बताती है कंटिनेंट और ओशियन की। जैसे मैंने बताया कि जो हमारे Distributional Pattern है कि साउथ हेमिस्फीयर, साउथर्न हेमिस्फीयर में आपके वाटर की मात्रा क्यों ज़्यादा है, नॉर्थन में क्या बोलते हैं लैंड की मात्रा क्यों ज़्यादा है, वो सब चीज़ें ये कुछ हद तक हमारी क्लियर करती हैं। पर उसके अलावा इसके अंदर कई और डिफेक्ट हैं और एरर्स हैं जिस वजह से ये हाइपोथेसिस बेसिकली एक्सेप्टेबल नहीं की गई मॉडर्न साइंटिफिक कम्युनिटी द्वारा। The balance of earth in the form of tetrahedron while rotating on an apex can not be maintain. तो बाद में साइंटिस्ट लोगों का ये कहना था कि अगर मान लीजिए हमारी टेट्राहेड्रन शेप में मान लीजिए पृथ्वी या बोलते हैं ट्रांसफॉर्म हो भी जाती है, तो वो अपनी जो बैलेंस स्पीयर के शेप में मेंटेन की हुई है वो टेट्राहेड्रॉन के शेप में मेंटेन नहीं कर पाएगी। और हमारे जो पैसिफिक ओशियन है वो लगभग one third of earth surface cover करता है। और जैसा कि आप जानते हो कि लोथियन ग्रीन का ये कहना था कि टेट्राहेड्रॉन की जो चारों फेस हैं वो एक एक ओशियन रिप्रेजेंट करती हैं। तो अगर पैसिफिक ओशियन सिर्फ हमारी एक ही फेस रिप्रेजेंट करती है तो ऐसा क्यों है कि वो लगभग वन थर्ड हमारी पूरी अर्थ सरफेस को कवर करती है? तो ये भी बेसिकली हमारी इस के अगेंस्ट जाती है। फिर था थर्ड, द अर्थ हमारी जो है वो इतनी तेज से रिपीट कर रही है, बोल सकते हैं रोटेट कर रही है अपने एक्सिस पे, कि जो उसका स्फेरिकल शेप है अर्थ का वो कन्वर्ट नहीं हो सकता टेट्राहेड्रॉन शेप में, ठीक। और this hypothesis believe more or less in the permanency of continent and ocean basin, while the plate tectonic theory basically कह सकते हैं ये हाइपोथेसिस हमारी जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी और प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी है उन दोनों के अगेंस्ट बात करती है, ठीक। तो बस आज के लिए आई थिंक इतना ही। मिलते हैं आपको अगले क्लास में अपनी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के साथ।